साथियों नमस्कार। आज का हमारा सब्जेक्ट है DYSTOCIA, यानी गाय भैंस बकरी के जब अंदर बच्चा फंस जाता है तो उसे हम कैसे निकालें। और DYSTOCIA की एक पोजीशन है जिसे हम बैक हेड बोलते हैं, यानी सर जो है वो पीछे चला गया है। आप फोटो में आसानी से देख सकते हैं कि सर जो है वो पीछे गया हुआ है। नॉर्मली सर यहाँ होता है, जो निशान आप देख रहे हैं इस जगह सर होता है, लेकिन इस केस में क्या हुआ है कि सर जो है वो पीछे की तरफ चला गया है। ये देखिए गर्दन बिल्कुल घूमी हुई आपको साफ नजर आ रही है कि इस स्थिति से ये यहाँ पे चली गई है। अब ऐसी कंडीशन अगर फील्ड में हमें मिलती है तो हमें क्या करना चाहिए, किन किन स्टेप को फॉलो करना चाहिए ताकि इसको हम बाहर निकाल सकें। ये वीडियो पशुपालकों के लिए भी बहुत ही फायदेमंद होगा, क्योंकि जब तक डॉक्टर नहीं पहुंचते हैं तब तक पशुपालक को प्रयास करना होता है। और उस स्थिति में देखिए, पहले आप पहचान करें कि जो पैर बाहर दिख रहे हैं वो आगे वाले हैं या पीछे वाले हैं। ये पहचान करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। फोटो में आपको साफ दिख रहा है, लेकिन जब फील्ड में देखेंगे तो आपको तो सिर्फ पैर पैर दिखेंगे। तो देखिए मैं आपको पूरी बात एकदम से समझा देता हूं कि आगे के पैर में नी होता है, नी गोल होता है, और हुक जो होता है पीछे के पैरों में वो तीखा होता है, यानी उभरा हुआ एक तरफ टेंडन जैसा निकला हुआ रहता है। नॉर्मली क्या होता है, पहले खुर आता है, ये देखिए पहले खुर है, खुर के आगे आप जस्ट जाएंगे तो एक जॉइंट मिलेगा आपको, पीछे जो इंडावली हम बोलते हैं, दो गुटके से होते हैं वो, और उनके पास ये आपको जॉइंट मिलेगा। ये देखिए ये पहला जॉइंट आपको आसानी से मिल गया। उसके बाद जब खुर के पास वाला जॉइंट मिल गया तो सेकंड जॉइंट जो होगा वो नी वाला होगा, उसे पहचानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसी प्रकार से पीछे के पैर में अगर देखें, खुर होगा, जो इंडावली निकली हुई रहती है टेंडन वो होंगे, और जॉइंट होगा। तो सेकंड जॉइंट जो है, फर्स्ट जॉइंट तो ये हो गया, सेकंड जॉइंट जो है वो हुक होगा, यानी उभरा हुआ रहेगा। इससे हमें ध्यान रखना जरूरी है। जबकि आगे वाले पैर में क्या होगा कि जो ऊपर वाली स्थिति दिख रही है थर्ड जॉइंट, वो हुक जैसा होता है। तो ये सेकंड जॉइंट जो है गोला जो भी किया हुआ है, इसे आप अच्छे तरीके से पहचान लें कि ये गोल होगा, और पीछे का अगर पैर है तो वो तीखा नुकीला एक तरफ से निकला हुआ रहेगा। पैरों की पहचान करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, नहीं तो हम आगे के पैर ढूंढ रहे हैं और हो सकता है एक पैर पीछे का हो तो फिर खींचोगे तो कैसे निकलेगा, गर्दन आ गई तो भी नहीं निकलेगा। तो पहला काम कंफर्मेशन का हो गया। उसके बाद देखिए रस्सी डालना, जबड़े में रस्सी डालना सीखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उसके लिए क्या करेंगे, हम रस्सी का एक घेरा बनाएंगे। और घेरा कैसे बनाना है, एक वीडियो जो कि DYSTOCIA का हमने पहले प्रैक्टिकली दिखाया था आपको, जो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसमें पूरा बताया हुआ है प्रैक्टिकली कैसे घेरा डालते हैं। आज मैं आपको अंदर वाली बातें बता रहा हूँ। तो ये जबड़ा जो है जिसमें हमें दांत दिख रहे हैं, नीचे वाली जबड़े में हमें दांत दिखेंगे बाहर, तो उन दांतों के अंदर यानी मुंह के अंदर डालना है, दांतों के ऊपर से हमें रस्से का जो जॉइंट है, गोला है, उसे अंदर डाल देना है और जीभ को एक तरफ कर देना है। फिर नीचे जो ये गुटका बना है गोल गोल, यहां से इसे हमें दबाना है और यहां से दबा करके और फिर बाहर जो रस्सा खींच रहा है उसे बोलेंगे कि आप बाहर से खींचो। ये देखिए धीरे धीरे काम होगा, ये धीरे धीरे दांतों को देखना है और दांतों के ऊपर रस्सी अंदर डाल देनी है। जो गोला है वो पहले से ही हमें इतना बनाना है कि उसके मुंह में आ जाए, क्योंकि हमने पहले हाथ डाल करके फील कर लिया है पूरी तरीके से कि हाँ सर पीछे गया हुआ है, तो सर को हमें निकालना है। तो जबड़े में धीरे धीरे करके चारों तरफ से, और पहले दांतों में डाला, फिर नीचे वाले जो होठ है उसके अंदर से डाला, डालते डालते एक स्थिति ऐसी आएगी कि जबड़े में अच्छे तरीके से जो दोनों तरफ खाली जगह होती है ना, दोनों तरफ, उस खाली जगह में रस्सी आराम से पूरा गोला अंदर आ गया है। उसके बाद हम बाहर से खिंचवाएंगे और जो ही खिंचवाएंगे और उस गांठ को हमें जबड़े के नीचे पकड़ के रखना है। देखिए जो आपको गोला जो दिख रहा है, इस जगह आपको गांठ को पकड़ करके रखना है और पकड़ के रखोगे और बाहर से खिंचवाओगे तो अपने आप जबड़े में टाइट हो जाएगी। लेकिन ये ध्यान रहे कि खींचतान में ऐसा ना हो कि बच्चे का जबड़ा टूट जाए। आसानी से बिल्कुल इजी, ये एक सपोर्ट के लिए है ना कि पूरा खींचने के लिए है। हम सपोर्ट ले लेंगे तो सपोर्ट लेने के बाद आराम से ये रस्सी रहेगी। तो एक रस्सी खिंचवाएंगे बाहर की तरफ और अपना जो हाथ है हमारा वो हाथ सर के ऊपर रखेंगे और फिर सर को बिल्कुल राउंड कर देंगे, क्योंकि रस्सी जब खींचेगी तो थोड़ा बहुत जोर रस्सी लगाएगी, थोड़ा बहुत जोर हम लगाएंगे, तो आराम से बच्चा जो है वो सही पोजीशन में आ जाएगा, यानी पैरों के ऊपर, पैरों के ऊपर सर आ जाएगा। फिर हम आराम से बाहर की तरफ खिंचवा सकते हैं। सर को भी खींचते रहेंगे और साथ साथ में जो पैर है उनको भी खिंचवाएंगे। सर सीधा हुए बगैर अगर पैर खिंचवाएंगे कोई मतलब नहीं रहेगा। पहले सर को सीधा करना है, उसके बाद पैरों को खिंचवाना है। अगर पैरों को खींचने में तकलीफ हो रही है तो पैरों में भी उसी प्रकार की रस्सी बांधी जा सकती है जैसे हमने जबड़े में बांधा था। तो दो रस्सियां पैरों में हो जाएगी, एक रस्सी जबड़े में हो जाएगी। अगर कहीं बच्चा फंस जाए तो इस विधि से हम निकाल सकते हैं।